हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई में व्यस्त होंगे। आपकी इसी पढ़ाई को आगे बढ़ाते हुए आज हम पढ़ने जा रहे हैं एक नया चैप्टर, एक नया अध्याय, जिसका शीर्षक है स्वयं करें। तो बच्चों, आपको एक बहुत ही प्रेरणादायक कहानी दी गई है, तो आप सभी ध्यान से सुनिएगा। आइए इस कहानी को शुरू करते हैं। बच्चों, हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू को तो आप अवश्य जानते होंगे। यह घटना उन दिनों की है जब पंडित जवाहरलाल नेहरू देश के प्रथम प्रधानमंत्री थे। एक दिन प्रधानमंत्री भवन का चपरासी सफाई कर्मचारी से झगड़ पड़ा और बोला, मैं टेलीफोन तथा मेज साफ नहीं करूंगा, यह मेरा काम नहीं है। मैं क्यों कुर्सी उठाकर रखूं? कुर्सी उठाना धरना मेरा काम नहीं है। मुंहफट चपरासी सफाई कर्मचारी से बोला। इस प्रकार उन दोनों में काफी देर तक तू तू मैं मैं होती रही। बच्चों, तू तू मैं मैं यानी लड़ाई झगड़ा होने लगा। तभी पंडित जवाहरलाल नेहरू किसी काम से उस कमरे में आए। उन्हें आपस में झगड़ा करते देख वे स्वयं अपने रुमाल से टेलीफोन और मेज साफ करने लग गए। अब तो वे दोनों शर्म से पानी पानी हो गए। साथ ही उन्हें नौकरी जाने का भी भय सताने लगा। चपरासी ने उनके पैर पकड़ लिए और माफी मांगने लगा। सफाई कर्मचारी भी उनसे माफी मांगने लगा। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा, भला इसमें क्षमा मांगने और डरने की क्या बात है? क्या मैं अपना टेलीफोन और मेज साफ नहीं कर सकता? अरे भाई, अपना काम खुद करने में क्या हर्ज है? यदि आप प्रत्येक काम को अपना समझकर करें तो लड़ाई का प्रश्न ही नहीं उठता। कर्म अर्थात कार्य करने से ही भाग्य का निर्माण होता है। बच्चों, नेहरू जी की एक और विशेषता थी, वे बच्चों को बहुत प्यार करते थे, इसीलिए बच्चे उन्हें चाचा नेहरू कहते थे। उनका जन्मदिन 14 नवंबर बाल दिवस के रूप में मनाया जाता है। चाचा नेहरू को गुलाब का फूल बहुत पसंद था, इसलिए वे अपने कोट में सदैव गुलाब का फूल टांग कर रहते थे। तो बच्चों, कैसा लगा आपको ये पाठ? आशा करती हूँ कि ये आपको पाठ समझ में आया होगा और बहुत ही अच्छा लगा होगा। साथ ही आपने इससे क्या शिक्षा ली, आपने इससे सीख ली कि हमें क्या करना चाहिए। हमेशा अपना काम स्वयं करना चाहिए, उस काम को दूसरों पर छोड़ना नहीं चाहिए। तो बच्चों, ऐसे ही पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए और हाँ, इसका अभ्यास भी जरूर कीजिए।